जात और धरम के नाम पे समाज का बटवारा दरस अलिस देश की जो आम आवाम है उनके हक खूप को छीनने और मारने की साजिस है यह बात हमको समझना परेगा सामाजिक न्याय के साथ साथ हमको सामाजिक एकता की जरूरत है यह बात हमको अपने दिमाग में डाना हो लेगा चुनाव को सम्मी करिंड बना दिये हैं उनसे हम एक सवाग पुछना चाहते हैं कोरोना का बिमारी जाद पुछ करके हो रहा था जाट पुछ करके पुछ करके करोना होता है पहले आपका आपका उपनाम पुछता है बता इता हाँ कवं यह तब तक पुडवग बनाईएगा देखिए पुडवा पचिया कुछो हो जाए कुछ हो जाए इतना तों मानते हैं कि कॉंग्रेस कभी भाजबा के साथ नहीं जाएगी बोलिये खुल के बोलिये कुछ हो जाए अरे हो सकता है दुचार को सिंधिया निकल जाए क्या दिक्कत क्या कॉंग्रेस पाटी कभी भाजबा के पास जा सकती है और एक इतिहास और बता देते हैं सीना ठोक के बोलते हैं कल से प्रवक्ता जबाब दें कि कॉंग्रेस पार्टी को छोर करके कौन इसी पार्टी है जिसने भाजपा के साथ गलाम नहीं मिला है भाजपा से लगना चाहते हैं वो कॉंग्रेस पार्टी के साथ होंगे और जो कॉना कॉना कॉन कॉना सतली पुताओ करना करना चाहते हैं वो यही गुना का नित करेंगे राश्ट कभी दिन करने एक बात कही है दो न्याय अगर तो आधा दो उसमें भी अधिवाधा हो तो देदो के बद पांच गराम रखो अपनी धर्ती तमाम हम पाटी के तौर पर सिर्फ अपने हग की बात कर रहे हैं विपक्षी एकता का मतलब अगर कोई समझ सकता है तो सगात सदाकत आश्रम की भूमी समझ सकती है इस बात का मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि दूसरी की लकीर मिटाते रहते हैं, हम आसावादी लोग हैं, किसान पडिवार में पैदा लिये हैं, हम लोग किसी की लकीर मिटाएंगे नहीं, अपनी लकीर खीच कर दिखाएंगे, नया बिहार पना कर दिखाएंगे, कोंग्रेस पाटी नहीं है सत्ता में विहार की सत्ता में कॉंगरेस पाटी से जिन लोगों वोट घिनी थी इस बिहार की जनता जो उनके घर पे जाते हैं वोट मांगने के लिए तो पूछे ना कि बताओ केintellies हो तीस साल में पूछना चाहिए , और साथ ही कईसे कि जीएगा तो हमने कहा अपने दोनों दोस्तों की तरफ रिषारा करके कि कि देखिए हार्दिक की तरफ देखिए जिगनेस की तरफ और देखिए हमारी तरफ कुई प्रिष्ट्भुमी है किसे परिवार नईसा है जिसका नाम लेकरके हम लोग राजनिती कर सकें है कोई हमेरे अइतियास हम आपकी तरह एक साधारन इंसान का बच्चा है हम तीनों का कोई प्रिष्ट्भुमी नहीं है जिसके जिसके पास बाबु जी का थाती है ना सब अपने अपने च्छाती में उसको लबेट लिया है कोई बाटने के लिए तयार नहीं है एक मात्र नेता स्री राहूल गांधी और ये मेरी मेरा दक्तिकात अंभब नहीं है हमारे जैसे प्रिश्टमुमी बाले दो और आंदोलन से निकले हुए नेता इहां बैचे बयंगे नेता यहां बहुत पूछ लिजीएगा एक सीट पूरे विपक्ष ने मिल करके जीता है वो कॉंग्रेस पार्टी ने जीता है अब इस्ट्राइगेट काई साथ में लगा